बाढ़ गुरुवार को पेशी के लिए लाए गए तीन कैदियों द्वारा दीवार खोदकर भाग जाने के बाद कैदियों की गिरफ्तारी हेतु पुलिस ने छापेमारी अभियान तेज कर दिया है। पुलिस ने सूचना के बाद इनके कई ठिकानों पर छापेमारी की है। हालांकि खबर लिखे जाने तक पुलिस को कोई सफलता हाथ नहीं लगी है। सूत्रों की मानो तो एसआईटी द्वारा तीनों की गिरफ्तारी हेतु बिहार के कई जिलों और झारखंड के भी कई जिलों में छापेमारी की गई है। पुलिस कोर्ट हाजत से भागे तीनों कैदियों के सुराग ढूंढने और उनकी गिरफ्तारी में लगी है। विदित हो कि गुरुवार को कोर्ट हाजत के पास उस वक्त अफरा तफरी मच गया था, जब बेलछी के बाघा टील्हा गांव स्थित पीएनबी बैंक शाखा के पास बीते 6 मार्च 2017 को दो गार्ड व चालक की हत्या कर 60 लाख रुपए लूट लूटने तथा बाढ़ के गुलाबबाग गांव के निकट रांची थाने के एक दारोगा सुरेश ठाकुर की गोली मार हत्या कर सर्विस रिवाल्वर लूट का आरोपी फरार हो गया। विदित हो कि इन बदमाशों ने इसके अलावे नालंदा जिले के बिन तथा पटना के फतुहा में भी पुलिस के एक एक जवान को गोली मार दी थी। इसके बाद पटना के तत्कालीन एसएसपी मनु महाराज के नेतृत्व में टीम ने उक्त तीनों बदमाशों को लूटे गए 45 लाख रुपए तथा दो रिवाल्वर के साथ गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। कहीं न कहीं हो चुका था आभास कि अब कुछ दिनों में हो जाएगी सजा। कोर्ट हाजत से भागे तीनों भाइयों ने पेशी के दौरान कोर्ट हाजत से फरार होकर एक बार फिर से पुलिस को चुनौती दी है। सूत्र बताते हैं कि यह ऐसे अपराधी है कि पाँच साल पूर्व घटना दर घटना को अंजाम दे रहे थे और उस वक्त के तत्कालीन एएसपी कार्यालय के पास ही स्थित एक किराए के मकान में रह रहे थे, ताकि इन पर किसी को शक न हो कि इन सभी घटनाओं को इनके द्वारा अंजाम देने में हौंत है। हालांकि उस वक्त इन बदमाशों की चुनौती को पुलिस ने स्वीकार करते हुए सभी मामले का उद्भेदन कर तीनों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। सूत्र बताते हैं कि इन तीनों बदमाशों को कहीं न कहीं यह आभास हो चुका था कि अब ये तीनों को कोई बड़ी सजा होनी है। सजा होने के बाद वह कुछ भी नहीं कर पाएंगे। इसी कारण तीनों भाई ने भागने की साजिश रची और इसमें कामयाब हो गए। सूत्र बताते हैं कि भागने के दिन यह तीनों बदमाशों ने कोर्ट में पेशी के लिए आम दिनों की तरह नहीं बल्कि पूजा पाठ करके जेल से बाहर निकले थे। बाढ़ में दारोगा हत्या समेत कुल तीन मामले हैं दर्ज। सूत्र बताते हैं कि भागे दो भाइयों पर बाढ़ थाने में कुल तीन केस दर्ज है। एक केस दारोगा हत्याकांड का है, जबकि दो अन्य मामले आर्म्स एक्ट के हैं। सूत्र बताते हैं कि बदमाशों के भागने के बाद इस केस से जुड़े कई लोग डरे सहमे हैं। सूत्रों की माने तो इनके गिरफ्तारी हेतु बिहार के पटना, समस्तीपुर, वैशाली समेत झारखंड के कई जिलों में फिलहाल छापेमारी चल रही है। पाँच साल पहले ये सभी बाढ़ के सीढ़ी घाट स्थित एक किराए के मकान में रह रहे थे तथा पिकअप से सब्जी लाकर बेचने के काम करते थे ताकि इन पर किसी को शक न हो सके। ब्रजकिशोर पिंकू की रिपोर्ट।